नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने फेफड़ों को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं। मनुष्य को जिंदा रहने के लिए श्वास की बहुत ज़रूरत होती है। जिंदा रहने की इस प्रक्रिया में हमारे फेफड़े हमारी सबसे अधिक सहायता करते हैं। फेफड़े शरीर को ऑक्सीजन प्रदान करते हैं तथा शरीर में बनने वाले कार्बन डाइऑक्साइड को भी बाहर निकालते हैं। इसी वजह से हमें अपने फेफड़ों का खास ख्याल रखने की ज़रूरत होती है। तो आज मैं आपको बताऊंगी फेफड़ों को स्वस्थ रखने के लिए कुछ इम्पॉर्टेंट टिप्स के बारे में। इसे जानने से पहले दोस्तों, सबसे पहले एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लीजिएगा, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, फेफड़ों को स्वस्थ रखने के लिए आप कैरोटेनॉइड से भरपूर खाद्य पदार्थ का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि यह एंटीऑक्सीडेंट्स व्यक्ति को फेफड़ों के कैंसर से खतरे से बचाता है एवं अस्थमा के रोगियों को अस्थमा के दौरे से भी राहत दिलाता है। इसमें आप गाजर, टमाटर व हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन कर सकते हैं, इससे आपको फ़ायदा होगा। आप इसके लिए ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर खाद्य पदार्थ का भी सेवन कीजिए। इसमें ट्यूना फिश, ट्राउट्स जैसी मछलियाँ एवं मेवे व अलसी पाए जाते हैं। ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स केवल हमारे फेफड़ों के लिए ही नहीं, बल्कि हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ही लाभदायक होते हैं। इसलिए दोस्तों, हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा इन चीज़ों का सेवन कीजिए। इस मौसम में फूल गोभी, ब्रोकली, पालक, मेथी ये सारी सब्जियां भी मिलती हैं। आप हो सके तो इन पत्तेदार सब्जियों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन कीजिए, क्योंकि ये सब्जियां हमारे शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालती हैं और हमारे फेफड़ों को स्वस्थ बनाती हैं। दोस्तों, अभी खट्टे फल जैसे कि संतरा, नींबू, टमाटर, कीवी, स्ट्रॉबेरीज भी इस मौसम में बहुत मिलते हैं। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है और विटामिन सी हमारे शरीर से विषैले पदार्थों को बाहर निकालने में हमारी मदद करता है। इसलिए दोस्तों, विटामिन सी से भरपूर आहार का सेवन कीजिए, इससे आपको फ़ायदा होगा।
दोस्तों, आप मुनक्के का सेवन भी कर सकते हैं। रोज़ाना भीगे हुए चार से पाँच मुनक्के का सेवन करने से फेफड़े स्वस्थ रहते हैं और मजबूत भी बनते हैं। दोस्तों, इस मौसम में आप अदरक का भी ज़्यादा से ज़्यादा सेवन कीजिए, इससे भी आपको फ़ायदा होगा। आप इसके लिए अदरक को चाय में डालकर भी पी सकते हैं या फिर सूप में डालकर या फिर किसी सब्ज़ी में डालकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। इससे आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। आप अनार का सेवन भी कर सकते हैं। एंटीऑक्सीडेंट से समृद्ध अनार फेफड़ों से विषाक्त पदार्थों को हटाता है तथा शरीर में रक्त परिसंचरण को भी बढ़ाता है। इसलिए दोस्तों, अनार का भी सेवन कीजिएगा। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।